नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. आपका इस वीडियो में बहुत स्वागत है और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अप्रैल का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है, क्योंकि अप्रैल का महीना बहुत ही खास होने वाला है। इस महीने कामदा एकादशी भी होगी, साथ ही हनुमान जयंती भी इस, इसी महीने होगी, संकटी चतुर्थी होगी, मेष संक्रांति और अक्षय तृतीया का त्योहार भी इसी महीने मनाया जाएगा। अप्रैल के महीने में तीन प्रमुख ग्रहों का राशि परिवर्तन भी होगा। 6 अप्रैल को शुक्र का वृषभ राशि में गोचर होगा, फिर सूर्य का मेष राशि में गोचर 14 अप्रैल को होगा। 21 अप्रैल को बुध का मेष राशि में गोचर होगा। फिर इसी महीने सबसे बड़ा राशि परिवर्तन गुरु का होगा। गुरु 22 अप्रैल को स्वयं की राशि से निकलकर मेष राशि में आ जाएंगे। यहाँ पर गुरु और राहु के साथ गुरु चांडाल नाम का एक अशुभ योग भी बनेगा। अपना अप्रैल महीने का राशिफल जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Prathamesh Jyotish को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। आइए अब जान लेते हैं कि अप्रैल के महीने में मकर राशि वालों का क्या हाल रहेगा। मकर राशि के जातकों के लिए अप्रैल का महीना थोड़ा ज्यादा ही उतार चढ़ाव वाला रहने वाला है। ऐसे में इस महीने आपको जीवन के किसी भी क्षेत्र में आगे कदम बढ़ाने से पहले खूब सोच विचार कर लेना चाहिए। महीने की शुरुआत में घर परिवार से जुड़ी हुई कोई समस्या आपकी चिंता का कारण बन सकती है। किसी विषय को लेकर माता-पिता का सहयोग और समर्थन न मिल पाने से आपका मन थोड़ा दुखी रहेगा। महीने के पूर्वार्ध में अचानक से कुछ बड़े खर्चे आपके सामने आ जाएंगे, जिनको को जिनकी वजह से आपका पूरा बजट गड़बड़ा सकता है। कुछ अधूरे पड़े हुए कार्यों को पूरा करने के लिए आपको अतिरिक्त पैसा खर्च करने के साथ भागदौड़ भी करनी पड़ सकती है। महीने के मध्य में आपकी स्थिति थोड़ी सुधरती हुई तो नजर आएगी, लेकिन इस दौरान धन आगमन के साथ खर्च एक बार फिर से बढ़ जाएंगे। यदि आप पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो कोई भी बड़ा कदम उठाने से पहले रुपयों के लेन देन और कागज संबंधी काम को करते समय खूब सावधानी आपको बरतनी चाहिए। कुल मिलाकर नौकरी या फिर कारोबार से जुड़े हुए लोगों के लिए यह समय उतार चढ़ाव भरा रहेगा। प्रेम संबंधों को बेहतर बनाने के लिए आपको किसी भी प्रकार की गलतफहमी और विवाद के बजाय संवाद कायम करने पर अधिक प्रयास करना चाहिए। इस माह वाहन चलाते समय खूब सावधानी बरतें, अन्यथा चोट चपेट लगने की भी आशंका है। उपाय के लिए प्रतिदिन हनुमान जी की पूजा में श्री सुंदरकांड का पाठ करें और शनिवार के दिन किसी दिव्यांग व्यक्ति को काले वस्त्रों का दान करें। वीडियो में दी गई जानकारी अगर पसंद आए, अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।